आज हम बात करने वाले हैं जागरी और शुगर के बारे में जागरी याने गुड तो गुड के क्या बेनिफिट है एक तो सबसे बड़ा बेनिफिट है कि वह ब्रीधिंग अगर प्रॉब्लम है किसी को तो उसके अंदर वह बहुत अच्छा काम करता है दूसरा आपका अगर क दूसरा जो भी बॉड़ी में तॉक्सिन रदे उसको वह निकालता है अगर किसी को एनमिक है या जिसको इसमें आयन अच्छा खासा होता है जैगरी के अंदर गुड के अंदर तो अगर ब्लड के लिटिट कुछ प्रॉब्लम से तो वह भी क्योर करता है और डाजिशन तो वह एंप्टी सोर्स अफ कैलरीज है तो इसका कोई नूटिशन वाल्यू नहीं और स्पेशली डाजिश लोग के अंदर मना करते हैं शुकर लेने के बिकाज वह सदन स्पाइक करता है जो ब्लड शुकर लेवल है उसको बढ़ा देता है और शुकर खाने से आपका बेट भी बढ़ता है तो आज हम बनाने वाले है गोड काजू हल्वा तो काजू का हल्वा बनाएंगे पर हम शक्कर नहीं दालेंगे इसके जगह पर गोड़ दालेंगे तो यह बहुत ही हेल्दी होता है बॉड़ी के लिए तो लेट सी हाओ टू मेक दिस इसका रेसिपी कैसा है हैं और शली कोड़ें अरुडव काजू लोज़िख्यागे यहां जापए it WAY मिनिट के लिए आपको इसको रोश्ट करके आप अब्य॥ Unit के लिए है को शलम्मनरा है इसरे लिए कि कि यह होगा कि काजू जोहता तो फाला साथ त्ट यह और इसके बाद आपको इसको ग्रैं अच्छी तरह से ग्राइंड करके इसको आप रोस्ट यह कर लीजिए एक प्याले में निकाल लीजिए और आपको साइट पे काम करना है कि चार चमच गुड़ का पॉड़र लेना है तो यह भी फिलाल अवेलेबल है आपके दीमाड और यह सिब जगा पे तो अब गुड़ का पॉड़र भी आजकल मिलना है तो यह भी आप चार चमच अपको पूड़ का पॉड़र लेना है और यह चार चमच गुड़ के अंदर आपको 100 ml वाटर दालना है इसको अच्छी तरह से हीट करना है दो से तीन मिनिट के लिए तो गुड़ जो है वह पिगल जाएगा और वह सेमी लिक्विट फॉर्म में बन जाएगा उसके बाद आपको यह दोनों चीजों को काजू को और यह गुड़ को यह दोनों को अच्छी तरह से आपको तो इससका मिलाना है तो इस तरह के से आप इसको मिलाएंगे थोड़ा थोड़ा गुड़ का पानी डालेंगे और कि ऐसको मिलाते जाएंगे और एक। अचिह तरह से इसका इसको mixt कर लेंगे कि यह अशूं जयसे आप देख रहु हूं कि इस तरह किसे आप मिक्स कर लिए इसको और मिक्स करने के बाद अब इसको एक प्लेट के अंदर ओई लगा के इसको और या बटर लगा के इसको अच्छी तरह किसे प्लेस कर दीजिए और इसके बाद आपको इसको रखना है पच्छी से तीस मिनिट के लिए रूम टेंपरिचर पे तो ये अच्छी तरह से जम जाएगा और बाद में इसको आप कटिंग करके और सर्फ कर सकते हूं काजू में अल्रेड़ी ओयल रहता है आपको इसमें गी बगर दानली की जरुवत नहीं बढ़ती है तो एक हेल्दी काजू हलवा इस रेडी फो यू तो यह अपने घर में बना सकते हैं आप बच्चे को भी दे सकते हैं आप कुद भी खा सकते हूं सबसे इंपोर्टन चीज़ें के शोगर को अवाइट करना चाहिए तो इस ए रेसिपी और यह ओर वर्विव है इसमें कैशुनद आपको डाइसोग्रम लेना है जैगरी गुड़ है चार शमाज आपको लेना है और एक बार फिर से मैं आपको स्टेप समझा देता हूं के पहले आपको काजू को रोस्त करना है पाच मिनिट के लिए फिर उसके बाद इसको ग्रैंडर में दल के ग्राइंड करना है थर्ड स्टेप जो है वह आपको चाल टेबल स्पून जैगरी करना है लेना है उसको हीट करना है 100 ml वाटर के अंदर दो से तीन मिनिट तक और उ है तो 45 मिनिट में यह रेडी हो जाता है एंड रेडी सर्व है आप खा सकते हों और स्टे हल्दी स्टे फिट स्टे अलाइब और स्टे हों थे क्याएब